France abolishes monarchy and becomes a republic. So अभी तक हमने देखा कि शुरुआत में जो फ्रांस है वहाँ पे मोनार्की का सिस्टम था, मतलब वहाँ पे राजा जो है वो देश का हेड था और वो सभी चीज़ों को कंट्रोल करता था। Most of the power was lying in the hands of monarch only. और उसके बाद क्या हुआ, जो थर्ड स्टेट के लोग हैं उन्होंने आवाज़ उठाई और उन्होंने नेशनल असेंबली बनाकर कॉन्स्टिट्यूशन स्टैब्लिश किया और जो मोनार्क है उसने भी कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट कर लिया। तो इसके बाद क्या हुआ, जो फ्रांस है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन गया। अब हम ये देखेंगे कि किस तरीके से जो फ्रांस है उसमें से मोनार्की को कम्प्लीटली हटा दिया गया और फ्रांस को एक रिपब्लिक बना दिया गया। रिपब्लिक मतलब एक ऐसा देश, एक ऐसा नेशन जिसमें जो हेड ऑफ द स्टेट है, हेड ऑफ द नेशन है, वो लोगों के द्वारा चुन के आ रहा है। जब राजा महाराजा का सिस्टम होता है तो उसमें सबसे टॉप पोजीशन पे कौन बैठा होता है स्टेट की? राजा होता है। और राजा क्योंकि वो चुन के नहीं आता, राइट, इसीलिए हम उसको रिपब्लिक नहीं कह सकते उस देश को। बट जिस देश में जो टॉप पर्सन है उस स्टेट का, उस नेशन का, जैसे कि इंडिया, इंडिया में जो प्रेसिडेंट हैं वो कैसे चुन के आते हैं, वो इलेक्शंस के थ्रू ही उस पोजीशन पे जाके बैठते हैं। हालांकि जो इलेक्शंस होते हैं वो इनडायरेक्टली इलेक्शंस के थ्रू जो है प्रेसिडेंट को चुना जाता है, बट स्टिल क्योंकि जो हाईएस्ट पोजीशन इन इंडिया है वो इलेक्शंस के थ्रू चुन के आ रहा है, इसीलिए हम कहते हैं कि इंडिया इज़ अ रिपब्लिक। हम कहते हैं रिपब्लिक ऑफ इंडिया। इंडिया जो है एक वो गणराज्य है, लोगों का देश है, जहाँ पे जो टॉप पोजीशन पे भी आदमी बैठा है, वो जो इंसान है वो चुन के जा रहा है। तो अब हम देखेंगे कि फ्रांस में किस तरीके से उसको रिपब्लिक बनाया गया और मोनार्की को, जो राजा का सिस्टम है उसको कम्प्लीटली ख़त्म कर दिया गया। The situation in France continued to be tense during the following years. हालांकि जो लुई सिक्सटीन है उसने कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट कर लिया था, जो नेशनल असेंबली है उसको रिकॉग्नाइज कर लिया था, बट इस सब के बावजूद भी जो सिचुएशन है इसके बाद वाले सालों में वो बेटर नहीं हुई थी। लोग बहुत ज़्यादा टेंस थे, मतलब सिचुएशन सही नहीं थी पूरे तरीके से। Although Louis XVI had signed the constitution, he entered into secret negotiations with the king of Persia. अब भले ही जो लुई सिक्सटीन है उसने कॉन्स्टिट्यूशन को एक्सेप्ट कर लिया था, नेशनल असेंबली को एक्सेप्ट कर लिया था, बट इसके बावजूद भी वो जो पर्शिया के किंग हैं, पर्शिया के राजा हैं, उनसे वो सीक्रेटली बातचीतों में लगा पड़ा था। किस बारे में वो बातचीत कर रहे थे? वो ये चाहता था कि जो कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह है इसको हटा दिया जाए, मतलब उसने ऊपर ऊपर से तो लोगों को दिखाने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन और नेशनल असेंबली को एक्सेप्ट कर लिया था, बट वो ऐसा नहीं चाहता था क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन आखिरकार कर क्या रहा था, उसकी पावर्स को लिमिट कर रहा था। तो उसने लोगों को उस टाइम पे, क्योंकि बहुत ज़्यादा आक्रोश था, लोग बहुत ज़्यादा पावरफुल दिखाई दे रहे थे, तो उस टाइम को पे सिचुएशन को रोकने के लिए, कंट्रोल करने के लिए लुई सिक्सटीन ने कॉन्स्टिट्यूशन और नेशनल असेंबली को रिकॉग्निशन दे दी थी, बट एक्चुअल में वो ऐसा नहीं चाहता था। इसीलिए वापस से अपनी पोजीशन को वापस लाने के लिए, अपनी पावर को वापस हाथ में लाने के लिए he was in talks with the king of Persia.
And rulers of other neighboring countries too were worried by the developments in France and made plans to send troops to put down the events that had been taking place there since the summer of 1789. अब जब फ्रांस में सब कुछ हो रहा था, जब फ्रांस कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन गया, तो आसपास के जो देश हैं उनके राजा भी घबरा गए, वो भी टेंशन में आ गए। उन्हें ये लगने लगा कि कहीं जिस तरीके से जो फ्रांस है वहाँ के लोगों ने इतना ज़्यादा पावरफुल तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन स्टैब्लिश किया और मोनार्की पावर को कम कर दिया, कहीं ऐसा ना हो कि उसको देख के हमारे यहाँ के जो लोग हैं वो भी सेम कदम उठाने लगे। तो आसपास के देशों के राजा बहुत ज़्यादा डर गए और उन्होंने ये प्लान बनाया कि वो अपने सैनिकों को फ्रांस में भेजेंगे ताकि ये जो पूरी सिचुएशन क्रिएट हुई है कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह की, इसको ख़त्म किया जा सके और वापस से मोनार्की को प्रॉपरली स्टैब्लिश किया जा सके। Before this could happen, the National Assembly voted in April 1792 to declare the uh, war against Prussia and Austria. अब इससे पहले कि जो फ्रांस वगैरह के आसपास के जो देश हैं वहाँ के राजा इससे पहले कि अपने सैनिकों को फ्रांस में भेज सकते, उससे पहले ही जो नेशनल असेंबली है उसने ये चीज़ भांप ली और उसने 1792 में वोटिंग के थ्रू पर्शिया एंड ऑस्ट्रिया का के अगेंस्ट वॉर घोषित कर दी। मतलब जैसे नेशनल असेंबली में उन्होंने ये प्रपोज किया कि we want to declare the war against Prussia and Austria, तो सभी लोगों ने वोट किया जो जो लोग इस वॉर के पक्ष में थे, और आखिरकार सब मैक्सिमम जो वोट हैं वो इस चीज़ के पक्ष में आए और पर्शिया एंड ऑस्ट्रिया के खिलाफ इन लोगों ने जंग का ऐलान कर दिया। Thousands of volunteers thronged from the provinces to join the army. Thronged का मतलब होता है एक तरीके से किसी एक जगह पे जब बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं, तो हज़ारों लोग जो हैं वो फ्रांस की अलग-अलग प्रोविंसेस से, स्टेट से निकल के आ रहे थे आर्मी को ज्वाइन करने के लिए। They saw this as a war of the people against kings and aristocracies all over Europe. अब जो फ्रांस की आम जनता थी वो इस लड़ाई को, इस जंग को इस तरीके से देख रही थी कि ये जो जंग है वो पूरे यूरोप की है, पूरे यूरोप के लोगों की है, किंग्स एंड एरिस्टोक्रेसीज के खिलाफ। किंग्स और एरिस्टोक्रेसी मतलब एक तरीके से नोबेलिटी, जो बड़े-बड़े टाइटल्स लेके बैठे हुए हैं लोग, तो उन लोगों के खिलाफ पूरे यूरोप की ये जंग है। ये सिर्फ फ्रांस के लोगों की राजा के खिलाफ जंग नहीं है, बल्कि पूरे यूरोप के आम जनता की जंग है किंग्स एंड एरिस्टोक्रेसीज के खिलाफ। इस तरीके से फ्रांस के लोग सोच के चल रहे थे। Among the patriotic songs they sang was the Marseillaise, composed by the poet Roger de Lisle. अब उस टाइम पे क्योंकि जंग वगैरह चल रही थी तो बहुत सारे जो पैट्रियोटिक सॉन्ग हैं वो गाए जा रहे थे, और उनमें से एक जो पैट्रियोटिक सॉन्ग है वो था मार्सेइज का, जिसको कि रॉजर डे लील ने लिखा था। It was sung for the first time by volunteers from Marseilles as they marched into Paris and so got its name. अब ये वाला जो, अ, मार्सेइज है, ये वाला जो पैट्रियोटिक सॉन्ग है, ये फर्स्ट टाइम तब गाया गया था जब मार्सी जो सिटी है, इनकी जो प्रोविंस है, यहाँ से लोग निकल निकल के वॉलंटियर करने जा रहे थे आर्मी के लिए पेरिस के तरफ। मतलब यहाँ इस जगह से भी लोग निकल के आर्मी के लिए वॉलंटियर करने जा रहे थे और वो पेरिस में जा रहे थे। तो जब वो लोग यहाँ से निकल के पेरिस जा रहे थे तब उन लोगों ने ये गाना गाया और इसी जगह के नाम पे इस सॉन्ग का नाम जो है वो मार्सेज पड़ा। The Marseillaise is now the national anthem of France और अब ये जो मार्सेज है ये फ्रांस का नेशनल एंथम है। The revolutionary wars brought losses and economic difficulties to the people. अब ये जो जंग हो रही थी ऑस्ट्रिया और पर्शिया के खिलाफ और ओवरऑल जो एरिस्टोक्रेसीज और किंग्स के खिलाफ जो आम जनता वॉर लड़ रही थी, इस सब में बहुत ज़्यादा लॉसेस हो रहे थे, बहुत ज़्यादा जान माल की हानि हो रही थी। While the men were away fighting at the front, women were left to cope with task of earning a living and looking after their families. अब ज़्यादातर जो आदमी है वो वॉर में सर्व कर रहे थे, लड़ाइयाँ लड़ रहे थे और वहीं अब पूरी जिम्मेदारी घर को चलाने की किस पे आ गई थी, औरतों के ऊपर आ गई थी कि वो अपने फैमिली का पेट भर सकें। Large section, uh, sections of population were convinced that the revolution had to be carried further as the Constitution of 1791 gave political rights only to the richer sections of society. अब भले ही कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह आ गया था, लोग इतनी ज़्यादा लड़ाई लड़ रहे थे, अब बहुत बड़ा सेक्शन जो है वो इस ओपिनियन में था कि अभी ये जो रेवोल्यूशन है अभी और आगे चलेगा, इसको और आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, क्योंकि जो 1791 का कॉन्स्टिट्यूशन है उसने जो भी राइट्स दिए थे वो ज़्यादातर रिचर सोसाइटी के लिए दिए थे, जो अमीर लोग हैं सोसाइटी में उसके लिए दिए थे, गरीबों के लिए बहुत कुछ नहीं था उस कॉन्स्टिट्यूशन में। Political clubs became an important rallying point for people who wished to discuss government policies and plan their own forms of action. अब इसी तरीके से अलग-अलग तरीके के जो पॉलिटिकल क्लब्स हैं वो बनने शुरू हुए और इन पॉलिटिकल क्लब्स में वो लोग क्या करते थे, जो लोग हैं वो अपने पॉइंट्स, अपने जो ओपिनियंस हैं वो डिस्कस करते थे गवर्नमेंट को लेकर और साथ ही साथ वो ये भी देखते थे कि अब आगे वो कैसे प्लान करेंगे, उस चीज़ को लेकर भी ये लोग डिस्कशन करते थे इन पॉलिटिकल क्लब्स में। The most successful of these clubs was that of Jacobins. इन सभी क्लब्स में, इन सभी पॉलिटिकल क्लब्स में सबसे जो सक्सेसफुल क्लब रहा वो था जैकोबिन्स का, which got its name from the former convent of Saint Jacob in Paris, और जिसका नाम जो है वो सेंट जैकब से पड़ा, convent of Saint Jacob. Convent मतलब एक तरीके से एक ऐसी बिल्डिंग होती है जहाँ पे uh, जो धर्म को जिन्होंने पूरे तरीके से अपना लिया है, जो धर्म को बहुत ज़्यादा डिवोटेड लोग हैं, जो वो वहाँ पे रहते हैं। जैसे कि क्रिश्चियंस में जैसे नन्स होती हैं वो यहाँ पे इन बिल्डिंग्स में रहती हैं, तो उनको हम कहते हैं कॉन्वेंट। तो कॉन्वेंट ऑफ सेंट जैकब, इस चीज़ इनके नाम के ऊपर जैकोबिन्स जो क्लब है उसका नाम पड़ा।
Women too who had been active throughout this period formed their own clubs. और जो औरतें इस पूरे टाइम में बहुत ज़्यादा एक्टिव थीं उन्होंने भी अपने अपने जो क्लब्स हैं वो बना लिए। Section 4 of this chapter will tell you more about their activities and demand. और इस चैप्टर के सेक्शन 4 में हम समझेंगे कि विमेंस ने किस तरीके से अपने लिए लड़ाई लड़ी और वो किस चीज़ की डिमांड कर रही थी। The members of the Jacobin Club belong mainly to the less prosperous sections of society. तो अभी हमने जस्ट समझा कि जो कॉन्स्टिट्यूशन था 1791 का, उसमें ज़्यादातर जो राइट्स थे वो richer section of the society के लिए थे। There was nothing much for the lower section. तो ये जो ग्रुप्स थे, जो क्लब्स बन रहे थे, पॉलिटिकल क्लब्स, वो ज़्यादातर उन लोगों के द्वारा बनाए जा रहे थे जो नीचे हैं सोसाइटी में, जो थोड़े से गरीब तबके के हैं, जैसे कि स्मॉल शॉपकीपर्स हो गए, दुकानदार हो गए, आर्टिशंस जो कि जैसे शू मेकर हो गया जो जूते बनाते हैं, pastry cooks, watch makers, printers, ये सारे लोग जो हैं वो अब पॉलिटिकल क्लब्स बना रहे थे। और साथ ही साथ जो सर्वेंट्स होते हैं, डेली वेज वर्कर्स हो रहे हैं, ये भी पॉलिटिकल क्लब्स का पार्ट बनते जा रहे थे। Their leader was Maximilien Robespierre. और इनका जो लीडर था, जो जैकोबिन्स का लीडर था, वो था Maximilien Robespierre. A large group among the Jacobin decided to start wearing long striped trousers similar to those worn by dock workers. अब एक ये जो जैकोबिन क्लब था, इसके बहुत सारे मेंबर्स ने ये सोचा कि वो लोग अब से इस तरीके से जो लॉन्ग स्ट्रिप ट्राउजर्स हैं वो पहनेंगे, कि जो उनके ट्राउजर्स हैं उनमें इस तरीके से लंबी लंबी धारियाँ होंगी, उस तरीके के ट्राउजर्स ये पहनना शुरू करेंगे। ये जो ट्राउज़र हैं ये कुछ उसी तरीके के हैं जो कि डॉक वर्कर्स पहनते हैं। डॉक वर्कर मतलब एक तरीके से जो पोर्ट पे, सी पोर्ट्स पे लोड अनलोड करने वाला काम होता है, तो वो लोग, उन लोगों को कहते हैं हम डॉक वर्कर। तो कुछ उस तरीके के ट्राउजर्स जो हैं इन्होंने पहनने शुरू किए। This was to set themselves apart from their fashionable sections of society, especially nobles who wore knee breeches. अब इन्होंने ये जो डिसाइड किया था कि वो लोग लॉन्ग स्ट्रिप ट्राउजर्स पहनेंगे, ये इसलिए था ताकि वो लोग अपने आप को बाकी लोगों से अलग दिखा सकें, स्पेशली जो नोबल्स वगैरह हैं उनसे वो अपने आप को अलग दिखा सकें। और जो नोबल्स हैं वो उस टाइम पे किस तरीके की ड्रेस पहनते थे, नी ब्रीट्स, मतलब एक तरीके से जो घुटनों तक उनकी पैंट टाइप रहती है, उसके बाद वो सॉक्स पहनते हैं और उसके बाद जूते। तो इस तरीके की ड्रेस जो है वो नोबल्स पहना करते थे। जैसे कि ये होता है कि एक सोसाइटी में कुछ ग्रुप्स जो है वो पर्टिकुलर तरीके से ड्रेस पहनते हैं, जो अमीर हैं वो एक अलग तरीके की ड्रेस पहनेंगे, जो गरीब हैं वो अलग तरीके की, इस तरीके से पूरी सोसाइटी में डिविजन्स हो जाते हैं। तो फ्रांस की सोसाइटी में भी यही था कि जो नोबल्स हैं वो नी ब्रीट्स पहनते थे और अपने आप को सुपीरियर दिखाने की कोशिश करते थे। तो इसी तरीके से जो अब ये क्लब्स बन रहे थे, जो जैकोबिन क्लब्स हैं, इनके लोगों ने क्या डिसाइड किया कि वो लोग भी अपने आप को अलग तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे और अपनी आवाज़ को, अपने ओपिनियंस को अपनी ड्रेसेस के थ्रू भी शो करेंगे। तो उन्होंने ये लॉन्ग स्ट्रिप जो ट्राउजर्स हैं वो पहनना शुरू किए।
It was a way of proclaiming the end of power wielded by the wearers of knee breeches. अब इस तरीके से लॉन्ग स्ट्रिप जो ट्राउजर्स हैं वो पहनने का मेन मकसद ये था ताकि वो इन नोबल्स को ये दिखा सके कि अब उनकी पावर का अंत हो चुका है। These Jacobins came to be known as sans culottes, literally meaning those without knee breeches. अब ये जैकोबिन्स के जो लोग थे जो लॉन्ग स्ट्रिप्ड ट्राउजर्स पहन रहे थे, इनको लोग सेंस क्यूलोट्स के नाम से बुलाने लग गए, जिसका लिटरली मतलब होता है वो लोग जो कि नी ब्रीट्स नहीं पहन रहे हैं। Sans culottes man wore in addition the red cap that symbolized liberty. अब इन लोगों ने जो स्ट्रिप ट्राउजर्स हैं उसके साथ साथ रेड कलर की कैप जो है वो भी पहननी शुरू कर दी, जो कि लिबर्टी को, आज़ादी को शो करता है। Women however were not allowed to do so, but जो औरतें थीं उन्हें इस तरीके से रेड कैप वगैरह पहनने की अनुमति नहीं थी। In the summer of 1792, Jacobins planned an insurrection of a large number of Parisians who were angered by the short supplies and high prices of food. So insurrection का मतलब होता है एक तरीके से विद्रोह, आवाज़ उठाना, बगावत करना, जो रूलर है उसके खिलाफ आवाज़ उठाना। सो, 1792 के समर्स में क्या हुआ, जैकोबिन्स क्लब के जो लोग थे उन्होंने ये डिसाइड किया कि वो लोग पर्शियंस के साथ मिलके क्या करेंगे, बगावत करेंगे। और जो पर्शियंस थे वो उस टाइम पे बहुत ज़्यादा, पेरिशियंस जो थे, पर्शियंस नहीं सॉरी, पेरिशियंस जो थे मतलब कि जो पेरिस में लोग रह रहे थे, उनके साथ मिलके वो इंसरक्शन करेंगे, उसके साथ मिलके वो विद्रोह करेंगे। और जो पेरिशियंस थे वो बहुत ज़्यादा गुस्सा थे क्योंकि उस टाइम पे फूड के जो प्राइसेस थे वो बहुत ज़्यादा बढ़े हुए थे और वहाँ पे सप्लाई जो है वो शॉर्ट थी, मतलब फूड की सप्लाई ज़्यादा नहीं थी और प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़े हुए थे। इन सब चीज़ों से जो पेरिस के लोग हैं वो बहुत ज़्यादा गुस्सा थे और इसी चीज़ का फ़ायदा उठाने के लिए जो जैकोबिन्स थे उन्होंने क्या सोचा कि हम पेरिशियंस के इस गुस्से का फ़ायदा उठाएंगे और उनको एक तरीके से बोलेंगे कि आप विद्रोह करो, आप आवाज़ उठाओ राजा के खिलाफ। On the morning of August 10, they stormed the palace of Tuileries, massacred the king's guards and held the king himself as hostage for several hours. तो 10th अगस्त 1792 में उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो पैलेस ऑफ ट्यूलरीज है यहाँ पे उन लोगों ने एक तरीके से हमला कर दिया, इसमें वो लोग घुस गए और किंग के जो गार्ड्स थे उनको मार दिया इन्होंने, और कुछ घंटों के लिए इन्होंने किंग को हॉस्टेज रख लिया, किंग को अपने कंट्रोल में कर लिया, उसको बंदी बना लिया। Later the assembly voted to imprison the royal family, और बाद में जो नेशनल असेंबली है उसने ये डिसाइड किया कि जो रॉयल फैमिली है उसे जेल में डाल दिया जाएगा। इलेक्शंस वर हेल्ड, उसके बाद इलेक्शंस हुए और अब इलेक्शंस में ऐसा नहीं था कोई भी एक्टिव सिटीजन पैसिव सिटीजन का सिस्टम नहीं था। इस बार जो इलेक्शंस हुए थे उसमें सभी जो मेन थे जो 21 साल और उससे ऊपर की उम्र के थे उन सबको वोट देने का अधिकार था।
कोई भी अमीर गरीब इस सब का कोई भी डिस्क्रिमिनेशन या जो डिफरेंस है वो नहीं किया गया। जैसा कि हमने शुरुआत में देखा था कि नेशनल असेंबली ने जब शुरुआत में कॉन्स्टिट्यूशन लाया था तो उसमें उसने एक्टिव सिटीजन्स और पैसिव सिटीजन्स का सिस्टम रखा था कि कोई भी जो पर्सन जो कि कम से कम थ्री डेज़ की जो लेबर वेज है वो पे करते हैं एज टैक्स, सिर्फ वही टैक्स सिर्फ वही वोट दे पाएंगे। तो इस तरीके का सिस्टम हटा दिया गया और इस बार चाहे अमीर है चाहे गरीब है, चाहे टैक्स पे कर रहा है नहीं कर रहा है, हर कोई पर्सन जो कि 21 साल का है, हर कोई मैन, अभी भी आदमियों की ही बात हो रही है लेकिन औरतों की अभी भी नहीं हो रही, तो जो मैन है, जो आदमी है जो 21 साल और उससे ऊपर की उम्र के हैं, उन्हें अब वोट देने का अधिकार मिल गया था। The newly elected assembly was called the convention. और जिस तरीके से पहले जब असेंबली इलेक्ट हुई थी उसको नेशनल असेंबली का नाम दिया गया था, इसी तरीके से इस बार के इलेक्शन से जो नई असेंबली फॉर्म्ड हुई उसको कन्वेंशन नाम दिया गया। On 21st September 1792, it abolished the monarchy and declared France a republic. और अब जो कन्वेंशन आई इसने 21st सितंबर 1792 में क्या किया, मोनार्की को अबॉलिश कर दिया। मतलब ये जो राजा महाराजा का सिस्टम चल रहा था इसको पूरे तरीके से ख़त्म कर दिया और फ्रांस को एक रिपब्लिक घोषित कर दिया कि जो फ्रांस है अब वो एक गणराज्य है, लोगों का देश है, यहाँ पे कोई राजा का सिस्टम नहीं होगा। As you know, a republic is a form of government where the people elect the government, including the head of the government. So, जो रिपब्लिक है वो एक ऐसा सिस्टम है जिसमें कि गवर्नमेंट साथ ही साथ जो गवर्नमेंट का हेड रहेगा, जो देश का हेड रहेगा, वो लोगों के द्वारा चुन के आएगा। There is no hereditary monarchy और अब फ्रांस में जो है कोई भी हेरिडिटरी मोनार्की नहीं रहेगी। हेरिडिटरी का मतलब एक तरीके से जो पीढ़ी दर पीढ़ी काम चलता है कि पहले आ, कोई पर्सन राजा था, फिर उसका बेटा राजा बनेगा, फिर उसके बेटे का बेटा राजा बनेगा। इस तरीके से जो पीढ़ी दर पीढ़ी जो तख्त है वो बदलता रहता है, जो राजा है वो बदलता रहता है। तो इस चीज़ पे अब बैन लग गया था। You can try and find out about some countries that are republics and investigate when and how they became so. तो आपको बहुत ज़्यादा सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। इंडिया जो है खुद वो एक रिपब्लिक है और इंडिया के जो आज़ादी है, इंडिया का जो रिपब्लिक बनने का पूरा सफ़र है वो आप मैक्सिमम लोग जानते ही होंगे कि किस तरीके से जो इंडियंस हैं उन्होंने ब्रिटिशर्स से लड़ाई लड़ी और एक इंडिपेंडेंस कंट्री बने हम। इसी तरीके से अमेरिका है वो भी रिपब्लिक है। तो बहुत सारे ऐसे देश हैं जो रिपब्लिक हैं। Louis XVI was sentenced to death by a court on the charge of treason. अब लुई सिक्सटीन को जो लोग हैं उन्होंने उस टाइम पे बंदी बना लिया था और जो नेशनल असेंबली है उन्होंने उसे प्रिजन में रखने के लिए कह ही दिया था। बट अब क्या हुआ, अब जो लुई सिक्सटीन है उसे मौत की सज़ा सुना दी गई थी।
किस जुर्म में? बिकॉज ऑफ ट्रियसन। ट्रियसन का मतलब है कि जब कोई खुद अपने देश के साथ गद्दारी करे, बिट्रेयल ऑफ वंस कंट्री और गवर्नमेंट की, जब कोई खुद के देश के लोगों के साथ, कंट्री और गवर्नमेंट के साथ क्या करे, बगावत करे या विद्रोह करे, उसके साथ धोखा दे। क्योंकि जो लुई सिक्सटीन है उसने क्या किया, उसने कॉन्स्टिट्यूशन को तो एक्सेप्ट कर लिया था, बट साथ ही साथ वो पर्शिया के राजा के साथ भी डिस्कशंस कर रहा था कि किस तरीके से इस पूरे कॉन्स्टिट्यूशन वाले सिस्टम को हटाया जाए। तो एक तरीके से वो लोगों को धोखा दे रहा था, उनके साथ बिट्रे कर रहा था। On 21st January 1793, he was executed publicly at the Place de la Concorde. और 21st जनवरी 1793 को जो लुई सिक्सटीन है उसको सबके सामने पब्लिकली उसको एग्जीक्यूट कर दिया गया, उसको मार दिया गया। And the Queen Marie Antoinette met with the same fate shortly after. और जब लुई सिक्सटीन को इस तरीके से मौत की सज़ा दी गई तो उसके कुछ टाइम बाद ही जो मैरी एंटोनेट हैं, जो कि लुई सिक्सटीन की वाइफ थी, उनके साथ भी सेम चीज़ की गई, मतलब उनको भी मौत की सज़ा दे दी गई। और इस तरीके से जो मोनार्की है वो कम्प्लीटली फ्रांस से ख़त्म हो गई और जो फ्रांस है वो एक रिपब्लिक नेशन बन गया।